बीबीसी हिंदी के फेसबुक लाइव में आपका स्वागत है। मैं हूं रियाज़ मसरूर। मैं मौजूद हूं भारत प्रशासित कश्मीर के श्रीनगर शहर में और मेरे साथ हैं आजकल सुर्खियों में रहने वाले डॉक्टर शाह फ़ैसल साहब। नौ साल पहले इन्होंने आईएएस में टॉप करके, नेशनल लेवल पे टॉप करके एक तहलका मचाया, लेकिन उससे भी बड़ा तहलका इन्होंने अमेरिका से वापसी पर जब ये फैसला सुनाया कि वो नौकरी छोड़ रहे हैं और राजनीति में जा रहे हैं। ये सबसे बड़ा तहलका था वाकई। फैसल साहब, आपका स्वागत है बीबीसी हिंदी के फेसबुक लाइव में। आप हमें ये बताएं कि क्या आपने नौक इस सिस्टम से तंग आकर ये फैसला लिया या आप आपके जहन में कोई और नक्शा है?
शुक्रिया। मैं बिल्कुल सिस्टम से तंग नहीं आया हूँ। मेरा मानना है कि जो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस है ये इतनी ब्रिलियंट अपॉर्चुनिटी आपको देती है कि बहुत जल्दी अपनी ज़िंदगी में आप बड़े इंपॉर्टेंट असाइनमेंट्स ले पाते हैं। पब्लिक सर्विस का एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है। मेरे लिए परेशानी ये हो गई थी कि जिस तरह के इश्यूज़ पिछले तीन चार सालों से हम अपने आसपास देख रहे हैं, जिस तरह के चैलेंजेस, जिस तरह की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टेंस क्रिएट हुई थी जब आप लोगों की डिग्निटी पे हमला करते हैं, जब आप एक ब्लड शेड का एक सिलसिला यहाँ पे देखते हैं, जब आप लिंच मॉब्स के जो काउ विजिलेंटिज्म है उनका मामला आप देखते हैं, तो आप चुप नहीं रह पाते। तो मेरे लिए चुप रहना मुश्किल हो गया था। अब सर्विस में भी लकीली मुझे अपॉर्चुनिटी मिली, मैं बात कर सकता था, लेकिन अब शायद एक ऐसा स्टेज आया जहां मैंने ये रियलाइज़ किया कि शायद बात करके ही चीज़ काफ़ी नहीं होगी। अब शायद पॉलिटिकल चैलेंज को पॉलिटिकली चैलेंज करना वापस ज़रूरी है। इसलिए सर्विस छोड़ के मैं मैं इसको as a sense of sacrifice की तरह से देखता हूँ। मेरे लिए सर्विस वाज वेरी इंपॉर्टेंट और मैं सर्विस को I am proud of the service कि I am a member of service, इसलिए उसको छोड़ना और उसके बाद पॉलिटिक्स में जाना, it's a sense of idealism which is taking me there, not a sense of disillusionment.
आप एक कश्मीरी ऑफिसर थे, लेकिन जिस तरह से आप आज बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि कंट्री लेवल पे कुछ गड़बड़ हो रही है, आप देश बचाने की भी बात कर रहे हैं, कश्मीर बचाने की भी बात कर रहे हैं। ये as a what are you speaking, as an Indian, concerned Indian citizen और एज अ कश्मीर?
देखिए, दे बाकी स्टेट्स में जो चीज़ें होती हैं उसका एक डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इम्पैक्ट कश्मीर की सियासत पे, कश्मीर के हालात पे ज़रूर पड़ता है। वी आर कनेक्टेड, एक स्पेश, एक स्पेशल, एक यूनिक रिलेशनशिप है। वो रिलेशनशिप क्या है, वो डिस्प्यूटेड है, वो कंटेस्टेड है, वो क्या है, वो अलग डिबेट है। मसला ये है कि अगर आप वहाँ पे माइनॉरिटीज़ के साथ कुछ करते हैं, अगर आप वहाँ पे फ्री स्पीच पे कर्ब्स करते हैं, अगर आपके वहाँ इंस्टीट्यूशंस पे प्रॉब्लम्स आती हैं, अगर आपके एनआईए वाले यहाँ हमारे कश्मीर आके यहाँ पे पॉलिटिकल वेंडेटा की बेसिस पे लोगों की हैरेसमेंट करते हैं, तो दीज इंस्टीट्यूशंस, ये जो प्रॉब्लम्स आ रही है उनका हम पे असर आ रहा है। इसलिए इट मैटर्स, जो बाहर हो रहा है उसका हम पे असर आ रहा है। जी।
अच्छा, आ, मुझे ये बताएं फैसल साहब, जब 2010 में आपने 2009 में आईएएस टॉप किया तो 2010 में जब आ, रिजल्ट्स आए उनके, तो यहाँ एक तहरीक चल रही थी। तो उसके बाद आपको वायलेंस या स्ट्रीट एजिटेशन के ख़िलाफ़ एक पोस्टर बॉय के तौर पे प्रोजेक्ट किया गया और आपने इंस्पायर भी किया हज़ारों लोगों को, हज़ारों नौजवानों ने, लड़कों लड़कियों ने के एस और आई ए एस के लिए तैयारी की, बल्कि क्वालिफाई भी किया। तो आज जब आप ये एक क्वांटम लीप ले रहे हैं, पॉलिटिक्स में जा रहे हैं, ये ट्रांजिशन क्या मैसेज है, किसकी तरफ है ये?
देखिए, अगर वो एक प्रोजेक्टेड चीज़ होती तो उसका जो सोशल रिस्पांस होता वो नेचुरल नहीं होता, वो कोई कोई बंदा फिर इंस्पायर नहीं हो जाता, बिकॉज सोसाइटी में उस चीज़ की कोई वैल्यू नहीं थी, कोई रेजोनेंस नहीं थी। द वेरी फैक्ट दैट लोगों ने फिर क्वालिफाई किए, बहुत सारे सालों से बहुत सारे बच्चे फिर उसमें गए, it was a very normal thing, it was a coincidence कि एक वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट का एक इंसिडेंट हो रहा था और मेरी सिलेक्शन उसके आसपास हो रही थी। अभी भी जब मैं पॉलिटिक्स ज्वाइन करता हूँ, we are living in a conflict zone for last thirty years. तो तीस साल से जब भी कोई चीज़ होगी कुछ न कुछ उसके साथ साथ होता ही रहेगा। ऐसे में चीज़ों को कनेक्ट करना मुझे लगता है अनफेयर होता है। मैं ये चाहूँगा कि लोग इसको बड़ा पॉजिटिवली ले लें। मैं बहुत कुछ छोड़ के, सिविल सर्विस छोड़ के, बहुत कुछ छोड़ के मैं इसमें आ रहा हूँ। नॉट नेसेसरली मैं ग्राउंड में मुझे जो रेजोनेंस मिलेगा मैं आगे बढ़ूंगा, ग्राउंड में रेजोनेंस नहीं मिलेगा मेरे पास ऑल्टरनेटिव ज़िंदगी में है, मैं कुछ और भी कर सकता हूँ।
जिस तरह की राजनीति जम्मू-कश्मीर में है और जिस तरह मतलब पब्लिक एंगर है, डोमिनेंट एस्पिरेशंस हैं, तो लोग लगता है कि पिछले दो तीन साल से लोग नाराज़ हैं। यहाँ के जो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में लोग हैं या पॉलिटिशियंस हैं वो अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज में जा नहीं सकते हैं, अपने घरों को नहीं जा सकते हैं। तो ऐसे में आपने यही पॉलिटिकल जो क्लास है उसको जो या इसी पॉलिटिकल क्लब को ज्वाइन करने का फैसला किया, ये कितना बड़ा रिस्क है आपके लिए? क्या आप इस चीज़ को अंडू कर पाएंगे?
मैं सिर्फ पॉलिटिकल स्पेस को यूज़ कर रहा हूँ, मैं पॉलिटिकल क्लास में ज्वाइन नहीं कर रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि जो हमारे आसपास आजकल किलिंग्स हो रही हैं, जो हमारे आसपास के हालात हैं, that's reflective of a political failure in the state. और मैं भी वैसे भी मैं ये बताऊँ, मैं कोई ऑल्टरनेटिव कोई मैजिकल वैंड लेके नहीं आया। मैं कह रहा हूँ कि उस स्पेस में वो जो बच्चे हैं उनके साथ बात करने की ज़रूरत है। मैं अगर गवर्नेंस पे बात करूंगा that will not be sufficient. एक पॉलिटिकल इशू की वजह से वो लोग जान दे रहे हैं, एक पॉलिटिकल इशू की को वेंटिलेट करने की वजह से वो लोग स्टोन पेल्टिंग करते हैं। उन चीज़ों पे बात करनी चाहिए। आई समबडी जिसकी कोई बैगेज नहीं है, मैं सोचता हूँ कि मेरे लिए एक अपॉर्चुनिटी है कि मैं बात करूँ इन चीज़ों के बारे में, and I hope the system will believe me.
बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पे आपकी प्रशंसा भी कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे कश्मीरी कह रहे हैं कि आपको हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ज्वाइन करना चाहिए था, उनको मतलब आइडियाज़ या लीडरशिप के तौर पे उनको देखना चाहिए था, तो आपने ऐसा क्यों नहीं किया?
देखिए, जिस तरह का स्ट्रगल, जिस तरह का मेंटल रिजॉल्व, जिस तरह का कैरेक्टर उस पॉलिटिक्स में चाहिए, आपको रोज़ जेल जाना है, आपको बहुत सारी मुश्किलात, आपकी आपकी फ्रीडम ऑफ स्पीच पे परेशानी आएंगी, वो हर किसी के बस की बात नहीं है। मैं अभी एक नोविस हूँ इस पूरे फील्ड में, मेरे लिए उस तरह की स्ट्रगल करना, उस तरह की कमिटमेंट दिखाना, it's not a small thing for me.
मैं शायद वक्त के साथ साथ सीख जाऊंगा और रियलिटीज़ मुझे समझ आ जाएंगी, लेकिन इस स्टेज पे it's a very big thing for me.
अब भारत में पिछले तीन चार साल से बहुत कुछ हुआ है, जेएनयू से लेकर गुजरात तक बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, केजरीवाल का राइज हुआ है, पाकिस्तान में इमरान खान का राइज हमने देखा। तो इन दोनों की पॉलिटिक्स के बारे में आपने कुछ टिप्पणी भी की अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, तो किस तरह से आप चाहते हैं कि इंडिया में जो ये नई आवाज़ें आ रही हैं, चाहे कन्हैया कुमार की हो, शहला रशीद की हो, आपकी हो, तो क्या जो जो खौफ का माहौल पूरे देश में है, क्या वो बदलेगा या आप उसमें इंस्ट्रूमेंटल होंगे?
देखिए, हर किसी को अपनी तरफ से अपनी तरफ से बात करनी है। ये नहीं होना चाहिए कि आप एक बार आप एक वक्त ऐसा आ जाएगा, आपको ये ख्याल आ जाएगा कि काश मैंने बात की होती। Power, true, saying truth to the power, it's a very big thing. और ये लोग, जैसे आप केजरीवाल की बात कर रहे हैं, जैसे आप कन्हैया कुमार की बात कर रहे हैं, शैला की बात कर रहे हैं, they have been actually speaking truth to the power. Prakash Raj की बात कर रहे हैं आप, it's very important. मेरे लिए भी ज़रूरी है, शायद अगर आप मेरी वॉइस को भी उसमें ऐड कर रहे हैं कि मैं भी I am telling truth to the power, I think it's a privilege.
अच्छा, मुझे ये बताएं, ये जो आपने कहा है कि आप किसी एग्जिस्टिंग पार्टी को ज्वाइन नहीं करेंगे और आप पहले लोगों से बात करेंगे, ये एक रिवर्स रोल है। जैसे कोई शख्स अगर पॉलिटिक्स में आता है तो वो एक मैनिफेस्टो या एक विजन लेके आता है, फिर वो कहता है कि मैं फलां पार्टी में जाऊंगा, आप मेरे साथ आएं या मुझे वोट करें। तो आपने उल्टा रास्ता क्यों दिया?
मैं बिल्कुल उल्टा रास्ता नहीं किया। मेरा पॉइंट ये है कि विजन मैं लेके जा रहा हूँ, मगर वो विजन हम इंडिपेंडेंटली इम्प्लीमेंट करेंगे कि वो विजन हम किसी के साथ कोलिशंस में, पार्टनरशिप्स में करके करेंगे। That's the question which the youth and the stakeholders have to take. वो चाहेंगे कि वो विजन हम लॉन्ग टर्म स्ट्रगल करके अकेले करेंगे implement. I am okay for that.
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब हमारे साथ बात करने के लिए। बीबीसी हिंदी के फेसबुक पेज पर लाखों लोगों ने जो ये फेसबुक लाइव देखा, इसे लाइक करना और शेयर करना नहीं भूलिएगा। अगली बार अगले मेहमान के साथ फिर हाजिर होते हैं, जब तक के लिए आदाब।